नमस्कार दोस्तों, GSVAANI में आप सभी का स्वागत है। आज हम वैदिक काल लेके आए हैं। हड़प्पा सभ्यता के बाद का समय है वैदिक काल का समय। यह 1500 से 600 ईस्वी पूर्व तक का समय माना जाता है। इसके बारे में हम डिटेल देखेंगे, कैसे इस सभ्यता का विकास होता है, वैदिक काल का कौन-कौन से साक्ष्य प्राप्त होते हैं, वैदिक कालीन लोग कौन थे, इनकी सामाजिक व्यवस्था कैसी थी, इनकी राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी, इनकी धार्मिक व्यवस्था कैसी थी, यहाँ पे समाज में स्त्रियों की दशा कैसी थी, यहाँ पे वर्ग व्यवस्था कैसी थी, इन सब के विषय में विस्तृत जानकारी आपको यहाँ मिलने वाली है। हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे साहित्यिक स्रोत, जो वेद हैं, उपनिषद हैं, अरण्यक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, उसके विषय में विशेष वीडियो बना दी गई है। देखिए, अगर यहाँ मैं उसके बारे में डिटेल आपको देता तो शायद संक्षिप्त दे पाता, क्योंकि वैदिक काल अपने आप में दो भागों में है, काफ़ी बड़ा है वैदिक काल ही। लेकिन हमने इसकी विशेष वीडियो इसलिए बना दी थी पहले ही कि आप वहाँ इतना विस्तृत आपको जानकारी मिले कि अगर वेदों से संबंधित, वैदिक साहित्य से संबंधित कोई प्रश्न आए तो आपका छूटने ना पाए। तो चलिए, हम यहाँ पे आज वैदिक काल का पूरे ए टू जेड समझने वाले हैं। अभी ये पहली वीडियो है, जैसा कि हम हर वीडियो में करते हैं, दो तीन भागों में लाने की कोशिश करते हैं जिससे कि उबाऊ ना हो वीडियो और आपको बेहतरीन समझ बनाने में सहायता मिले। यह सामान्यतः इसका समय माना जाता है 1500 से 600 ईस्वी पूर्व तक का बीसी। तो अब यहाँ देखिए, एक ये क्षेत्र दिखाया गया है कि वैदिक काल जो था उसका क्षेत्र कहाँ कहाँ, कितने क्षेत्रों में फैला हुआ था। हड़प्पा सभ्यता के बारे में भी हमने मैप ऐड किया था, उस मैप में दिखाने का प्रयास किया था कि उसका विस्तार कौन-कौन से क्षेत्रों में कहाँ-कहाँ तक था। इसमें भी आप देख सकते हैं हमने दो मैप ऐड किया है, दोनों से आपकी अच्छी समझ बन सकती है। और इससे पहले हम डिटेल में थोड़ा सा देख लेंगे, उसके बाद मैप पर आएंगे। यहाँ भी देख सकते हैं ये भारत का मैप है और इस भारत के मैप में कहाँ-कहाँ वैदिक सभ्यता का विकास है उसके बारे में विधिवत दिखाया जा रहा है। अब आगे बढ़िए, प्रारंभ करते हैं, परिचय से स्टार्ट करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जिस सभ्यता का विकास हमारे भारत भूमि पर हुई थी वह वैदिक सभ्यता थी, जिसे आर्य सभ्यता कहा जाता है। जिसे क्या बोला जाता है? जिसे आर्य सभ्यता कहा जाता है। अब ये आर्य क्यों कहा जाता है आर्य सभ्यता? तो देखिए, कहा जाता है कि जो वैदिक कालीन लोग थे, वैदिक सभ्यता के लोग थे, वे मूल रूप से आर्य ही थे। वैदिक सभ्यता के जो लोग थे मूल रूप से आर्य थे। तो अब ये आर्य शब्द का अर्थ क्या हुआ? आर्य शब्द का अर्थ होता है श्रेष्ठ। श्रेष्ठ आर्य शब्द का अर्थ होता है। इन्होंने अपने आप को श्रेष्ठ बताया। अब किससे श्रेष्ठ बताया? जो यहाँ के मूल निवासी थे, ये बाहरी थे, बाहर से आए हुए थे। इसके बारे में भी हम देखने वाले हैं। इस इनके विषय में जो जानकारी का मुख्य स्रोत है, आर्य सभ्यता के विषय में या वैदिक सभ्यता के विषय में जो जानकारी का मुख्य स्रोत है वह वेद है। हालांकि इनके बारे में भी पुरातात्विक साक्ष्य भी मिलते हैं और साहित्यिक साक्ष्य भी मिलते हैं, लेकिन केवल साहित्यिक साक्ष्य ही पर्याप्त जानकारी दे पाते हैं। पुरातात्विक साक्ष्यों के विषय में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती, उनसे ज़्यादा हमें सहायता नहीं मिलती। इस काल को दो भागों में बांटा जाता है। इस काल को सामान्य रूप से दो भागों में बांटते हैं। कैसे? एक को हम ऋग्वैदिक काल मानते हैं या पूर्व वैदिक काल कहते हैं, जो 1500 से 1000 ईसा पूर्व के बीच ठहरता है, यानी कि इस समय को ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल कहा गया। दूसरा आता है आपका उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल को उत्तर वैदिक काल को कहाँ कहाँ तक माना जाता है? उत्तर वैदिक काल को 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व के मध्य माना जाता है। अब सबसे पहले हम ऋग्वैदिक काल के बारे में देखने वाले हैं, यानी कि पूर्व वैदिक काल के बारे में देखने वाले हैं, जिसका निर्धारण कितना हुआ है? 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक। यहाँ देखिए मिस्टेक हो गया है, 15000 लिख गया है, आप इसको समझ लीजिएगा। <clears throat> जानकारी का मुख्य स्रोत क्या है? जो ये, ये जानकारी हमें प्राप्त होती है, इसका मुख्य स्रोत क्या है? तो वैदिक साहित्य और पुरातात्विक साक्ष्य। जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ, साहित्यिक स्रोत में आपके वेद आते हैं और उसमें भी ऋग्वेद है जो हमें वैदिक कालीन सभ्यता के विषय में जानकारी प्रदान करता है। किंतु मैं पहले भी बता चुका हूं आपको, इससे संबंधित वीडियो हम अलग-अलग अपलोड किए हैं, इसलिए यहाँ पर हम वेदों के विषय में कोई चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि वेदों पर विस्तृत जितने हो सकता है, जितना परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, पहले दिया जा चुका है। तो हम आगे बढ़ेंगे, सीधे पुरातात्विक साक्ष्य के बारे में देख लेते हैं थोड़ा। तो यहाँ क्या होता है कि मुख्य रूप से एक कस्सी अभिलेख है 1600 ईस्वी पूर्व में। यहाँ से पता चलता है कि ईरानी आर्यों की एक शाखा भारत की ओर आगमन हुआ उसका, यानी कि यहाँ से हमें ये पता चलता है कि जो भारत में आर्य थे वे मुख्य रूप से ईरान में रहने वाले थे, ईरान के रहने वाले थे, और वहाँ से वे आगे बढ़ते हुए वहाँ से उन्होंने विस्थापन किया और वे भारत की ओर आए, भारत में बस गए। एक और है बोजकोई अभिलेख। बोजकोई अभिलेख 1400 ईस्वी पूर्व का है। इसमें हित्ती राजा, इसमें हित्ती राजा, हित्ती राजा सुब्बिलिम्मा और मितन्नी राजा के मध्य हुई संधि के साक्षी के रूप में, मतलब वहाँ के कोई हित्ती राजा रहे होंगे, आपको नाम वाम इतना याद रखने की जरूरत नहीं, अगर याद रहेगा तो अच्छी बात है, नहीं याद रहा तो इसमें ज़्यादा घबराने की चिंता की बात नहीं, क्योंकि इतना डिटेल में नहीं पूछा जाता। तो इसमें क्या है, इन दोनों राजाओं के मध्य जब संधि हुई तो उस संधि में जैसे होता है ना कि आप लोग विद्या कसम खाते हैं या फिर जो आपके प्रिय होते हैं उनकी कसम खाते हैं, तो वहाँ पर क्या हुआ कि इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य, इन देवताओं का उल्लेख किया गया और इनको साक्षी माना गया, इनकी कस्में खाई गई। तो अब जब इनकी कस्में खाई गई और ये हमारे यहाँ के देवता है, वेदों में इनका उल्लेख मिलता है, तो इससे भी ये समानता स्थापित करने का प्रयास इतिहासकारों द्वारा किया गया है। अब देखते हैं भौगोलिक विस्तार। भौगोलिक विस्तार पे क्या देखते हैं कि यहाँ कह रहे हैं कि ऋग्वेद पर ही निर्भर रहना है, कोई पुरातात्विक साक्ष्य नहीं मिलता। खासकर ऋग्वेद में निवास के संदर्भ में सप्त सैंधव प्रदेश का उल्लेख हुआ है। यहाँ आप देखेंगे सप्त सैंधव प्रदेश। सप्त सैंधव प्रदेश से तात्पर्य क्या है? सप्त सैंधव प्रदेश से तात्पर्य हुआ सात नदियों का प्रदेश अर्थात आधुनिक पंजाब। तो आधुनिक पंजाब में जो सात नदियां हैं, जैसे पंजाब में पांच नदियां हुई, पांच नदियों का आब, जो पांच नदियों का दोआब है वह क्षेत्र पंजाब है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, दो और नदियों को जोड़ लीजिए, जैसे एक नदी सरस्वती नदी है जिस जो सूख चुकी है, इसमें काम चल रहा है, तो एक उस नदी को भी जोड़ लीजिए, तो इस हिसाब से एक और जोड़ लीजिए, सात नदियाँ हो गई, सात नदियों का प्रदेश। एक नदी आप यहाँ यमुना तक जोड़ लीजिए, यमुना से सतलज तक के मध्य का क्षेत्र को भी ये माना जाता है कि यहाँ पे वैदिक कालीन सभ्यता फली फूली थी। <clears throat> तो ये हो गया। उसके बाद ऋग्वेद के आधार पर, जैसे ऋग्वेद में जो साक्ष्य प्राप्त होते हैं उनके आधार पर यह कहा जा सकता है कि अफगानिस्तान, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक के क्षेत्र को आर्यों का निवास माना जा सकता है, मतलब आर्य यहाँ तक निवास किए रहे होंगे। इसके अलावा सतलज से यमुना तक का क्षेत्र ब्रह्मवर्त क्षेत्र कहलाए, जिसे ऋग्वैदिक सभ्यता का केंद्र माना जा सकता है। और सीमांकन अगर हम देखते हैं, एक तरह से हम मान लें कि अगर हम बाउंड्री खींचते हैं तो कहाँ पाते हैं, पूर्वी सीमा इसकी जो होती है वो हिमालय और तिब्बत ठहरती है। पूर्वी सीमा हिमालय और तिब्बत तक माना जाता है। उत्तर में तुर्कमेनिस्तान माना जाता है। मैं पहले भी बता चुका हूँ, आप लोग मैप लेके जरूर बैठा करिए, काफ़ी मदद मिलेगी इसमें। तो अब अगर मैं तुर्कमेनिस्तान आधुनिक कह रहा हूँ, तो अगर आपको मैप की जानकारी है तो आप तुरंत विजुलाइज कर लेंगे, आप तुरंत उसका जो है परिदृश्य बना लेंगे अपने दिमाग में। पश्चिम में क्या था, अफगानिस्तान, और दक्षिण में अरावली पर्वत तक था। ये एक, एक अनुमान हुआ कि यहाँ रहा होगा। अब इसको हम थोड़ा सा मैप के जरिए देख लेते हैं। अब यहाँ देखिए, आप यहाँ देख रहे होंगे एक एरो लगा हुआ है। इस एरो के नजर हिसाब से आप देखिए तो ये आपका ये एरो लगा है, इधर से आर्य आए, और ये मोजवंत पर्वत है, हिमालय की ऊंची चोटी का यहाँ जिक्र हुआ है, ये हिमालयन क्षेत्र यहाँ पे है, ठीक है, तिब्बत का क्षेत्र ही है। इधर आपका आप अगर देख रहे हो तो यमुना नदी का यहाँ जिक्र किया गया है, ये सरस्वती नदी का जिक्र किया गया है, ये इनका प्राचीन नाम है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये प्राचीन नाम है इनका, जो भी कुमरू है, सरस्वती है, ये जो है, और ये आपका बिपाशा वगैरह है, ये सारे नाम। ये क्षेत्र जो था मुख्य रूप से ये वैदिक लोगों का, वैदिक आर्यों का निवास स्थान था उस समय, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। एक और मैप में देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा लाइट कलर में दिखाया गया है, अच्छे समझ में आ रहा है। यहाँ देखिए अगर आप देख पा रहे हैं तो इधर का क्षेत्र से लेके देखिए गांधारी वगैरह का ये उल्लेख हुआ है, और इधर विदेह वगैरह, ये सारे क्षेत्रों को अगर हम देखें तो इन सब जगहों पे कहीं न कहीं वैदिक कालीन सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, ठीक है। ये हालांकि उत्तर वैदिक काल में भी आप यहाँ देखेंगे, और उसके बाद जनपद जब आप छठी शताब्दी ईसा पूर्व जाएंगे वहाँ पर इन सब क्षेत्रों का ज़्यादा विस्तार देखेंगे। मगध वगैरह ये सभी उत्तर वैदिक काल के क्षेत्र आ जाते हैं। केवल वैदिक काल का हमें देखना है तो हमें केवल ध्यान देना है, हमें उत्तर वैदिक काल के लिए केवल यमुना के पश्चिम का क्षेत्र देखना है। ये आपका वैदिक काल का क्षेत्र, पूर्व वैदिक काल का क्षेत्र माना जाएगा। इधर का क्षेत्र उत्तर वैदिक काल का हो जाएगा। ये एक समझने के लिए मैंने इस मैप को डाल दिया था। तो हमने देखा क्षेत्र के बारे में। अब देख लेते हैं कि आर्य जैसे कहाँ से आए, इसके विषय में अलग अलग विद्वानों का विभिन्न मत है। जैसे हमें एक साक्ष्य प्राप्त होता है कि उसमें जो है पता चलता है कि ईरान से आए हुए थे। तो अब यहाँ पे क्या है, जब भारतीय विद्वानों ने इसके विषय में खोज किया, भारतीय विद्वानों द्वारा पर्याप्त मात्रा में इसमें जब रिसर्च किया गया, तो हमें क्या जानकारी प्राप्त होती है। कुछ लोग कहते हैं कि इसमें अलग अलग मत है, कोई मतक्य नहीं है। कश्मीर क्षेत्र एल डी कल्ल द्वारा माना गया, ठीक है, एल डी कल्ल द्वारा कश्मीर क्षेत्र माना गया। ब्रह्मर्षि द्वारा पंडित गंगानाथ झा ने माना ब्रह्मर्षि देश। ब्रह्मर्षि देश कौन सा है, मैं पहले भी बता चुका हूं आप लोगों को अभी। सतलज और यमुना के बीच का क्षेत्र ब्रह्मर्षि क्षेत्र था। सप्त सैंधव प्रदेश ये डॉक्टर अविनाश चंद्र दास द्वारा माना गया। देविका प्रदेश डी एस त्रिवेदी जी द्वारा माना गया। दक्षिण रूस गार्डन चाइल्ड और नेहरिंग द्वारा माना गया। मध्य एशिया मैक्स मुलर द्वारा माना गया। उत्तरी ध्रुव पंडित गंगाधर तिलक जी द्वारा माना गया। देखिए यहाँ आप ये मत समझिएगा कि उत्तरी ध्रुव कैसे हो सकता है। माना जाता है कालांतर में भारत की या पूरे पृथ्वी की जो भौगोलिक स्थिति है आज है, वो किसी समय बहुत अलग हुआ करती थी। इससे भौगोलिक साक्ष्य, वैज्ञानिक साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं, बताते हैं कि जहाँ आज ध्रुवों पर बर्फ जमी हुई है, कभी वहाँ लहलहाते वन हुआ करते थे और बहुत प्रकार के और वनस्पतियाँ, जीव जंतु। तिब्बत का क्षेत्र स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा माना गया। जर्मनी को हर्ट और पेंका द्वारा माना गया। हंगरी को गाइल्स द्वारा माना गया। तो इन विद्वानों द्वारा माना गया कि आर्यों का ये मूल निवास रहा होगा। देखिए अब यहाँ अगर आप देखें कि देविका प्रदेश, तो देविका प्रदेश कहाँ है, ठीक है, तो इसके विषय में डिटेल नहीं जाना, मैं पहले बता चुका हूँ। सामान्यतया मिलान करने को दे दिया जाता है और इतना ही हमें जानना है, इससे ज़्यादा की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। उसके बाद देखते हैं सरस्वती सर्वाधिक पवित्र नदी थी। सरस्वती नदी का सर्वाधिक बार उल्लेख किया गया है, ठीक है। उसके बाद जो है आपका सतलुज नदी का उल्लेख किया गया है, यमुना का उल्लेख किया है, गंगा का सबसे कम बार उल्लेख किया गया है। हालांकि इसके विषय में मैंने जो डिटेल हमारी वीडियो है डिटेल में उसमें सब कुछ बताया गया है, जो कुछ भी संभव है परीक्षा के दृष्टिकोण से सब है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा। ऋग्वेद में हिमालय उसकी ऊंची चोटी मोजवंत का उल्लेख मिलता है। एक इन्फॉर्मेशन थी जो इंपॉर्टेंट थी। अब देखते हैं आर्यों के बारे में हमने देख लिया, आर्य कहाँ से आए थे, भौगोलिक स्थिति क्या थी उनकी, कहाँ से उनके बारे में जानकारी प्राप्त होती है। अब देखते हैं कि उनकी सामाजिक व्यवस्था कैसी थी, उनके यहाँ किस तरह समाज था, उसका निर्धारण कैसे होता था, परिवार था क्या कैसे था। जनजातीय और कबायली समाज था। देखिए यहाँ के बारे में एक अच्छी बात यह है कि हमें यह जान लेना है, जहाँ इससे पहले एक नगरीय सभ्यता हुई थी, हड़प्पा सभ्यता, उसके बाद ये सभ्यता एकदम कबायली सभ्यता होती। कबायली सभ्यता का अर्थ क्या हुआ, मतलब ये लोग इस तरह रहते थे कि आज यहाँ है कल कहीं और है, ठीक। घास फूस की झोपड़ी होती थी, घास फूस के बने रहते थे, पशुओं पर निर्भर, कृषि पर पूरी तरह निर्भर होते, चारागाह पर निर्भर होते थे, ठीक है। तो ये पूरी तरह जनजातीय कबायली होते थे, कभी इनका अस्थायी निवास कोई नहीं रहा करता था। सामाजिक संरचना क्या था, जन्ममूलक संबंध था। इसके तहत कुटुंबों की शब्दावली साधारण होती थी, पुत्र पुत्री के लिए अलग शब्द प्रयोग होते थे, किंतु भाई भतीजा चचेरे आदि के लिए एक ही शब्द प्रयोग होता था। ऋग्वेद में जिसके लिए नृप्त शब्द का उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो ये ध्यान लेना जरूरी है कि जन्म मूलक संबंध, ध्यान रखने वाली बात ये है कि मतलब केवल पुत्र पुत्री के लिए अलग अलग शब्द इस्तेमाल होते थे, बाकी जो भाई भतीजा वगैरह और जो रहते थे चचेरे कजिन वगैरह होते थे उनके लिए एक ही शब्द प्रयोग होता था। और ऋग्वेद में इसे नृप्त शब्द इस्तेमाल किया गया, नृप्त। समाज कई इकाइयों में विभक्त था। सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल थी, ठीक है। ऋग्वेद में विष शब्द 170 बार जबकि जन शब्द 275 बार आया है। ये ध्यान देने वाली बात है यहाँ पे कि देखिए, जैसे कहीं-कहीं आपको किताबों में मिल जाएगा कि जैसे ये किताबों में कहीं के देखने को आ रहा है कि जो परिवार होता था, परिवार मिलके कई सारे परिवार मिलके क्या करते थे कि कुल का निर्माण करते, कई परिवार मिलके गांव का निर्माण करते थे और कई गांव मिलके कई गांव को एरिया मिला के क्या करते थे, वे विश्व का निर्माण करते थे और कई विश्व मिलके जन का निर्माण करते थे और कई जन आपस में इकट्ठा होकर जनपद का निर्माण करते थे। इस बारे में आपको उल्लेख आगे जैसे जनपद वगैरह जब पढ़ाएंगे तो वहाँ मिल जाएगा। हालांकि देखिए कहीं कहीं परिवार और विश्व के बीच में ग्राम शब्द भी आया है, तो इसके विषय में सीधा सीधा किसी प्रकार के संबंध का उल्लेख नहीं मिलता है कहीं, न विष न जन के बीच और न परिवार के बीच, इनके बीच संबंधों का कोई स्पष्ट उल्लेख कहीं नहीं मिलता है। विष का प्रधान विश्वपति होता था, जन का जनपति होता था, तो ऐसे शब्द मिलते हैं। तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है, केवल जानकारी रखनी है कि विष और जन ये मुख्य रूप से समाज की इकाई होते थे, एक जो है गठन होता था एक प्रकार का, ठीक है। और समाज पितृसत्तात्मक था, परिवार का आकार काफी बड़ा होता था, कई पीढ़ियां एक साथ रहती थी, ऐसा उल्लेख मिलता है। पुत्र जन्म के लिए प्रार्थना और कामना अनुष्ठान आदि किया जाता था। समाज में पुत्र जन्म को काफ़ी महत्व दिया जाता था। पुत्र प्राप्ति के लिए लोग लालायित रहते थे और पुत्र के जन्म को शुभ माना जाता था। हालांकि देखिए यहाँ इस बात का उल्लेख कहीं नहीं मिलता कि पुत्री के जन्म को अशुभ माना जाता था या स्त्रियों की दशा खराब थी, ऐसा कुछ भी उल्लेख नहीं है, बल्कि स्त्रियों की दशा संतोषजनक कहा जा सकता है। इसके भी कई सारे प्रमाण हैं, जैसे ऋग्वेद में पुत्री शब्द के लिए दुहित्री शब्द का इस्तेमाल हुआ है, दुहित्री शब्द का। स्त्रियां उत्पादन कार्य में अपना योगदान देती थी। इसका अर्थ हुआ कि समाज में किसी भी प्रकार का कार्य होता था तो वे उसमें सहभागी हो सकती थी। उन्हें शिक्षा का अधिकार था, पठन पाठन का अधिकार था। सभा समारोह हो रहा है, जैसे कोई राजनीतिक इकाई है, किसी प्रकार का सम्मेलन हो रहा है, सभा हो रहा है, तो उसमें वे भाग ले सकती थी।
विवाह बाल बा, वयस्क में नहीं होता था, मतलब वयस्क होने पर ही विवाह किया जाता था। विधवा विवाह प्रचलित था। इससे ये पता चलता है कि समाज काफ़ी प्रोग्रेसिव था। ऐसा नहीं था कि हाँ, जैसे बाद में भी आप देखेंगे आधुनिक काल तक जो है विधवा विवाह नहीं होता था। स्त्रियों के लिए किसी भी, देखिए ये सारे होने के बावजूद कहीं भी उच्च पद पर किसी स्त्री के आसीन होने का प्रमाण नहीं मिलता। ये चीजें थी। समाज में कुछ अन्य वर्ग भी थे, जैसे दास, दस्यु, पणी। दास जो थे, संभवतः ऐसा माना जाता था कि आरंभिक आर्य थे, जो पहले आए थे पहली बार में। देखिए घुमंतु होते थे जनजाति कबाली, तो पहले भी कोई आर्य आए रहे होंगे कुछ लोग, तो वे दास कहे जाते थे। वे अपने नामों में दास शब्द का इस्तेमाल करते थे। हालांकि वर्ण शब्द यहाँ जो प्रयोग हुआ है, कहीं कहीं वर्ण शब्द का प्रयोग हुआ है, वह रंग के लिए इस्तेमाल हुआ है। क्यों? क्योंकि जो आर्य थे कई प्रकार के प्रजातियां इसमें थी, इसलिए कोई एक नस्ल नहीं थी इसमें, तो रंग के आधार पर बांटा भी गया था। दस्यु, दस्यु कौन थे? ये किलों में रहने वाले मूल निवासी रहे होंगे, ऐसा माना जाता है। काले रंग के होते थे और लिंग पूजा करते थे, इसलिए इन्हें दस्यु कह दिया जाता था। पणी क्या थे? पशु चुराने वाले, जो पशु चुरा लेते थे तो उनको पणी कहा जाता था। हालांकि ये जो बाद में तीन वर्ग हुए, दास, दस्यु और पणी, इन तीनों से आर्यों की भिड़ंत होने लगी और बाद में ये आर्यों के दुश्मन बने और कहीं न कहीं इनमें कन्फ्लिक्ट का एक बड़ा कारण भी ये तीनों बने। और आगे समाज में विभाजन का होना या समाज में किसी प्रकार की और अव्यवस्था का पैदा होना, कहीं न कहीं इन तीनों वर्गों के प्रति ही, इन तीनों वर्गों की उपेक्षा ही कहीं न कहीं एक कारण बनी। हालांकि ये डिबेट का विषय है, आगे इस पे देखेंगे। वर्ण व्यवस्था व्यावसायिक आधार पर थी, समाज समता मूलक था। वर्ण व्यवस्था व्यावसायिक आधार पर थी, मतलब एक ही परिवार में कई व्यवसाय या कई वर्ण के लोग हो सकते थे। जैसे हो सकता है पिता कोई और कार्य करता हो, पुत्र कुछ और कार्य करता हो, माता कुछ और कार्य करती हो, तो ये तीनों अलग-अलग वर्ण के हो जाते थे। तो जो वर्ण था वो जन्म आधारित नहीं था, बल्कि वह कर्म आधारित था, व्यवसाय आधारित था। बाल विवाह नहीं था, अंतरजातीय विवाह का प्रचलन था। मतलब एक जाति का व्यक्ति अपर जाति का व्यक्ति नी, नीचे जाति का नीचे का अपर जाति में विवाह कर सकता था। चूंकि जाति तो थी ही नहीं, दरअसल जाति शब्द वहाँ इस्तेमाल करना उचित नहीं होगा, वर्ग इस्तेमाल करना ज़्यादा उचित होगा। तो वर्ग में अलग-अलग वर्गों में लोग विवाह कर सकते थे, लेकिन ये यहाँ पे क्या था कि बाल विवाह नहीं था, अंतरजातीय विवाह था। आजीवन कुछ महिलाएं आजीवन अविवाहित रहती थी। जैसे क्या हुआ कि मान लीजिए कोई महिला आध्यात्मिक मार्ग पे चल दी या उसको अपने जीवन में कुछ और चीज़ें अनुभूति हुई, तो वो क्या कहती थी, आजीवन अविवाहित रहती थी। तो ऐसी महिलाओं को अमाजू कहा जाता था। ऐसी महिलाओं को क्या कहा जाता था? अमाजू कहा जाता था। ये सब शब्द जो है इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए ध्यान देने वाली बात है। कुछ कुछ टर्म्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे दस्यु, ठीक है, पड़ी, पशु चुराने वाले। वर्ण व्यवस्था कैसी थी? व्यवसाय आधारित थी। ऐसे प्रश्न सीधे सीधे पूछे गए। समाज समता मूलक था, ठीक है, अंतरजातीय विवाह प्रचलित था, अविवाहित रहने वाली महिलाओं को अमाजू कहा जाता था।
इसके अलावा एक जो और अच्छी चीज़ यहाँ देखने को मिलती है वो आप ये देखिएगा, बहुत कमाल की चीज़ है, दहेज का जो वहाँ जो आजकल दहेज आया, कुछ लोग इसका जिक्र भी करते हैं दहेज तो हमारे यहाँ वैदिक काल से चल रहा था। नहीं, दहेज नहीं था वो। दरअसल विवाह के समय कन्या को उपहार और द्रव्य दिए जाते थे, उसे वहतु कहा जाता था, उसे वहतु कहा जाता था। यह क्या होता था कि पुत्री का पिता अपने पुत्री के जीवन में आगे किसी प्रकार का संकट अगर आए तो कुछ धन, कुछ उपहार देते थे कि यह उस धन का इस्तेमाल कर सके संकट के समय, या अपने जीवन को अच्छे से चलाने के लिए इस धन का इस्तेमाल करे। तो प्रेमवश जो कुछ दे दिया जाता था दे दिया जाता था। दहेज सबसे घिनौना प्रचलन है, लेकिन वह तो क्या था, वह तो एक प्रेम पूर्वक दिया गया पिता द्वारा पुत्री को उपहार होता था, तो ये अलग चीज़ है। इसके अलावा सबसे और अच्छी बात क्या मिलती है, ऋग्वेद में देखिए महिलाओं की स्थिति अगर अच्छी न होती तो ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, अपाला, विश्वारा, विदुषी ऐसी महिलाएं मिली हैं, ऐसे महिलाओं का उल्लेख मिलता है। तो इससे भी पता चलता है कि महिलाओं की स्थिति समाज में बहुत अच्छी थी। हालांकि मैं भूल गया आज प्रश्न ऐड करना इस वीडियो में, तो कल आपको हो सकता है वीडियो में दो प्रश्न मिल जाएंगे। यह वीडियो यहाँ हमारी समाप्त हो रही है। अब हम कल लाएंगे वैदिक कालीन आर्थिक व्यवस्था और राजनीतिक व्यवस्था, आर्यों की वैदिक आर्थिक व्यवस्था और राजनीतिक व्यवस्था देखेंगे। तब तक आप लोग बने रहिए कंटिन्यू, जो पिछली वीडियो है उसको रिवीजन करते रहिए लगातार, और हम अब वीडियो आपको अपडेट करते रहेंगे। धन्यवाद।